का दुनिया का number one disturbance क्या है mobile phones smartphone यह है number one disturbance productivity में बहुत बरा disturbance है no doubt about it कि mobile phone को आप productivity के लिए यूज कर सकते हैं इसमें कोई शक नहीं लेकिन disturbance में भी number one है तो आप सब को मैं बता रहा हूं कि हमें यह अपना प्रोसेस बदलना है कि जहां पे लोग अपने आपको mobile का गुलाम बना के रखा है और मेरे साथ ही कई बार होता है कि लोग कहते हैं मैं आपको phone कर रहा था अपने मेरा phone नहीं उठाया भाई if I have to do something in life मुझे अगर जिदगी में कुछ हासल करने की खाईश है तमना है तो मुझे उसको छुटी देनी पड़ती है और देना चाहिए जब कुछ meaningful काम कर रहे है काम कर रहे है चुटी दो उसको mobile को silent phone रख करके रख दो कोई बात नहीं जब time आएगा catch up करेंगे break में catch up कर लेंगे no problem लेकिन काम करना है नोटिफिकेशन आ रहे हैं ये चीज़ आ रही है कॉल भी लिमिट होती है वही हर बार हर कॉल के लिए हर टाइम पर अवेलबिल होना अफकोर्स आप अगर कॉल time में ज्यादा results पैदा होते हैं अब आदमी थोड़ा सा किया डिस्टरब हो गया call आ गया message आ गया कि पूरे concentration से कोई चीज के अंदर घुज जाओ अंदर घुज के सोचो दमाग से ध्यान से हातों से पूरी abilities के साथ काम करो फिर देखो कैसे अचीव नहीं होता है you enjoy doing it बल्के ये बार-बार disturbance से क्या होता है कि आदमी की productivity effect होती है उसका concentration effect होता है उसकी खाईशे उसकी problems होता है finally वो जा रहा है अपने सुस्ती वाले mode में बाहर वापस जहां से बाहर निकल के आया था बहादुरी से वहीं की तरफ वापस push हो रहा है वापस धका मारती है सब चीजे तो उसको control करना बहुत ज़रूरी है उसका time रखो उसका time zone रखो लेकिन उसके बहुत सारे productivity problems create हो रहे है और इसमें difficulty होती है कि कैसे regulate करें कैसे regulate करें यह बहुत जरूरी है तो यह हो गया हमारे disturbances को deal करना हाँ disturbances को deal करना आपके इस चैनल को और बहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है आए प्लस टीवी बहतर जिन्दगी के लिए अपने केबल या DTH operator से आए प्लस टीवी आज ही डिमांड करें आए प्लस टीवी free to air और Indian registered channel है